So hi everyone, once again welcome back to my YouTube channel. My name is Shashi kumar and I am a second year MBBS student. Guys, मैंने एक वीडियो पोस्ट की थी जिस वीडियो में मैंने पूछा था कि कितने बच्चे को ये जानना है कि MBBS first year में कौन सा बेस्ट यूट्यूब चैनल है और कैसे हम स्टार्ट करें पढ़ना। गाइस, जैसा कि पता है कि अभी आपका काउंसलिंग होने में बहुत लेट लगेगा और काउंसलिंग स्टार्ट भी हो जाएगा तब भी आपको वन मंथ जरूर लगेंगे काउंसलिंग कंप्लीट होने में। गाइस, तब तक आप पढ़ सकते हो, ठीक है। इस वीडियो में मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप कौन से बेस्ट यूट्यूब चैनल के थ्रू आप अपनी स्टडीज को कंटिन्यू कर सकते हो। सो गाइस, ये वीडियो को एकदम लास्ट तक देखना, ठीक है। इसमें मैंने तीनों subject anatomy, physiology and biochemistry, जो कि फर्स्ट ईयर के तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, यही तीन सब्जेक्ट आपको फर्स्ट ईयर में पढ़ने होते हैं। इन तीनों सब्जेक्ट का बेस्ट यूट्यूब चैनल मैं आपको सजेस्ट करूंगा और बेस्ट बुक भी सजेस्ट करूंगा एंड कहां से आप पढ़ना शुरू करोगे ये भी सजेस्ट करूंगा। सो वीडियो को एकदम लास्ट तक देखना। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। So let's get started. तो गाइस, सबसे पहले मैं बात करता हूं most toughest and most important subject that is anatomy के बारे में। गाइस, जैसा कि पता होगा कि एनाटॉमी टोटली न्यूएस्ट सब्जेक्ट है आपके लिए, ठीक है। तो एनाटॉमी में आपके लिए कौन सा बेस्ट यूट्यूब चैनल है, चलते हैं स्क्रीन पे। तो गाइस देखो कि बेस्ट यूट्यूब चैनल, ठीक है, फॉर एनाटॉमी। गाइस, जैसा कि हमने खुद अपने टाइम में फॉलो किया है कुछ यूट्यूब चैनल्स को, ठीक है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड काफ़ी गुड कंटेंट प्रोवाइड करते हैं, आप उसको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस, सबसे पहले ये बता दूं कि एनाटॉमी एक सब्जेक्ट नहीं, एनाटॉमी में फर्दर डिवीजन है, that is embryology, histology, osteology, ठीक है, एंड एंड डाइसेक्शंस, ठीक है। तो ये एनाटॉमी के टोटल डिवीजन्स है। गाइस, मैंने बेस्ट यूट्यूब चैनल के नाम भी बगल में लिख दिए हैं, जैसे कि अगर आपको Embryology पढ़ना है तो life in the womb doctor Rose करके एक यूट्यूब चैनल है, एक मैम है बहुत अच्छे से पढ़ाती है, उनसे आप पढ़ सकते हो। दूसरी चीज Histology, Histology के लिए आप नोइंग एनाटॉमी करके एक चैनल है, उसको आप फॉलो कर सकते हो, वहां पे सारे स्लाइड्स को डायग्रामेटिक फॉर्म में बताया गया है, ठीक है। और एक और चीज मैं बता दूं, Histology के लिए एक ऐप आता है, हिस्टोग्राम ऐप, उस ऐप को आप फॉलो कर सकते हो अपने Histology के स्लाइड्स के बारे में जानने के लिए, ठीक है। तीसरी चीज ऑस्टियोलॉजी, ऑस्टियोलॉजी मतलब गाइस बोन, बोन के बारे में जो नॉलेज होता है वो गेन करना। तो गाइस ऑस्टियोलॉजी आप one of the best YouTube channel है, that is virenkariya, ठीक है गाइस, नाम देख लो, वीरेन करिया, ये एक यूट्यूब चैनल है, ठीक है। ये इस पे सारे के सारे ह्यूमन के बोन्स के बारे में डिटेल्ड एनाटॉमी बताया गया है। तो गाइस इस चैनल को आप फॉलो कर सकते हो फॉर ऑस्टियोलॉजी। एंड चौथी है डाइसेक्शन। डाइसेक्शन गाइस बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है फर्स्ट ईयर में। अगर आप कॉलेज में जाना तो आप बहुत अच्छे से डाइसेक्शन सीखना करना, ठीक है, इससे भागना नहीं। बट गाइस मैं आपको बता दूं कि डाइसेक्शन आप यूट्यूब से थोड़ा मोड़ा सीख सकते हो, ठीक है ना, बहुत डिटेल में बताया गया है, बट फिर भी आप सीख सकते हो, जहां पे आपको visceral organ and many more dissection के अबाउट बताया गया है, that is Viren Kariya and Mitesh Dave करके। ये वीरेन करिया जो है वो ऑस्टियोलॉजी भी पढ़ाते हैं एंड डाइसेक्शन भी करवाते हैं, एंड मितेश दावे ये भी ऑस्टियोलॉजी पढ़ाते हैं एंड डाइसेक्शन भी करवाते हैं। तो ये दोनों चैनल बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपको प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। गाइस एनाटॉमी के लिए थ्योरी पढ़ने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चैनल मैं आपको बता देता हूं, that is essential of medical science, ठीक है, एसेंशियल्स ऑफ मेडिकल साइंस जो बीडी चौरसिया पढ़ाते हैं, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि एनाटॉमी के दो बुक है जो जनरली फॉलो किया जाता है, that is BD Chaurasia and Vishram Singh. Guys आप बीडी चौरसिया लो या विश्राम सिंह लो, बोथ आर बेस्ट, अपने जगह पे दोनों के दोनों बेस्ट है। बीडी चौरसिया में आपको कंटेंट ज्यादा मिलेंगे, विश्राम सिंह में थोड़ा सा कंसाइज वे मिलेंगे, बस इतना का अंतर है, ठीक है। तो BD Chaurasia essentials of medical science पढ़ाते हैं, यहाँ पे आप फॉलो कर सकते हो for theory medicals in my life, ठीक है, मेडिकल्स इज माई लाइफ ये एक चैनल है, ठीक है। यहाँ पे विश्राम सिंह पढ़ाया जाता है। एंड एक और channel that is the Charsi of medical learning, TCML करके ये चैनल है। गाइस ये सारे चैनल्स आपको थ्योरी प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, रिटर्न नोट्स भी प्रोवाइड करेंगे, तो इसको आप फॉलो कर सकते हो फॉर एनाटॉमी। नेक्स्ट हम देखते हैं फॉर बायोकेमिस्ट्री। गाइस बायोकेमिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है जो काफी सारे स्टूडेंट्स इग्नोर कर देते हैं गाइस, बट अब आप लोग इग्नोर मत करना क्योंकि यूनिवर्सिटीज में बायोकेमिस्ट्री अब थोड़ा टफ किए जा रहा है, ठीक है, पहले की तरह नहीं रहा। सो बायोकेमिस्ट्री में भी स्टूडेंट्स के बैक लगते हैं, ठीक है, तो इसलिए बायोकेमिस्ट्री मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट को मान के आपको चलना है, ठीक है। इसके लिए बेस्ट यूट्यूब चैनल आपका क्या होगा, that is biochemistry by doctor Rajesh Jambhulkar. Guys ये जो चैनल है ना, ये फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट्स के लिए बोलो तो वरदान है, ठीक है, क्योंकि आपको पता हो कि मैक्सिमम कॉलेज में उतना पढ़ाई नहीं होता है, तो जो करना होता है आपको खुद से करना होता है। एंड ये जो सर है पूरे बायोकेमिस्ट्री को डिटेल में अच्छे से बोर्ड पे पढ़ा के, नोट्स बनवा के, everything university point of view, PG point of view सब कुछ पढ़ाया है। गाइस इस चैनल को आप फॉलो कर सकते हो, यहाँ पे कंप्लीट बायोकेमिस्ट्री पढ़ाया गया है, बायोकेमिस्ट्री बाय डॉक्टर राजेश जाम्बुलकर। आप डॉक्टर राजेश जाम्बुलकर सर्च करना, यूट्यूब पे आ जाएगा, उनके सारे लेक्चर्स आप देख सकते हो। गाइस इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आप कहां से पढ़ना शुरू करोगे, मतलब कौन सा चैप्टर पहले पढ़ना है, ठीक है। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा लेना। आगे बढ़ते हैं गाइस, फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी के लिए ऐसा कोई मतलब मुझे नहीं लगता है कि इसकी कोई जरूरत है यूट्यूब चैनल की, बट फिर भी अगर आप गाइटन पढ़ रहे हो, अगर आप गाइटन पढ़ रहे हो तो आप इम्परफेक्ट मेडिको चैनल को यूज कर सकते हो, क्योंकि ये गाइटन पढ़ाते हैं, ठीक है। गाइटन के लाइन टू लाइन आप पढ़ाएगा एंड आपको समझ में आएगा, क्योंकि गाइटन को अपने से समझना, सेल्फ समझना थोड़ा सा टफ हो जाता है। और डॉक्टर नजीब, जिसको आप जानते भी होंगे, डॉक्टर नजीब हैं जो कि सारे कंटेंट को प्रोवाइड किए हैं, बट यूट्यूब पे उनका कंटेंट पूरा तो नहीं है बट फिर भी बहुत है, ठीक है। आप वहां से उनका फिजियोलॉजी पढ़ सकते हो, ठीक है। डॉक्टर नजीब One of the best teacher माने जाते हैं। वो पूरा कंटेंट को पूरा इलेबोरेट करके पढ़ाते हैं, ठीक है, इलेबोरेट करके पढ़ाते हैं। तो फिजियोलॉजी के लिए आई थिंक यूट्यूब चैनल की रिक्वायरमेंट नहीं होती, क्योंकि फिजियोलॉजी आप नीट के टाइम में भी पढ़ते हो तो वो आप अभी पढ़ोगे तो उतना आपको नया नहीं लगेगा। सो बट फिर भी सजेस्ट करना है तो doctor Najeeb sir and imperfect medico करके एक चैनल है, वो आप यूज कर सकते हो। कैसे फिजियोलॉजी के लिए बेस्ट बुक कौन सा होगा, तो दो बुक है जो जनरली स्टूडेंट्स फॉलो करते हैं, गाइटन जो फॉरेन राइटर हो गया, SEMBULINGAM जो इंडियन राइटर हो गया, और ए के जैन एक और होता है। इनमें से कोई भी बुक आप फॉलो कर सकते हो। अगर आपको पीजी के लिए बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करना है तो गो थ्रू दी गाइटन, ठीक है। अगर आपको exam point of university point of view से बात करना है तो गो थ्रू दी SEMBULINGAM, ठीक है। एंड गाइस बायोकेमिस्ट्री मैंने बुक्स नहीं बताया, तो बायोकेमिस्ट्री में दो बुक होते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और काफी सारे स्टूडेंट फॉलो भी करते हैं, that is Satyanarayana and Vasudevan, ये दोनों राइटर्स के हैं, ठीक है। आप इन दोनों बुक्स को फॉलो कर सकते हो, बहुत बेस्ट बुक है। वासुदेवन स्टैंडर्ड बुक है, सत्यनारायणा भी अच्छे बुक है, ये यूनिवर्सिटी के लिए फॉलो किए जाते हैं, ठीक है। तो गाइस मैंने सारे बुक्स भी बता दिए, सारे यूट्यूब चैनल्स भी बता दिए। अब, अब मैं आपको बात कर, अब मैं आपको ये बताता हूं कि अभी के समय में आप क्या पढ़ सकते हो। अगर आप मान लो स्टार्ट करना चाहते हो तो आप कौन से चैप्टर से स्टार्ट करना शुरू करो। गाइस एनाटॉमी में आप अपर लिम्ब पढ़ना शुरू करो, upper limb and upper limb and एक minute, upper limb and thorax, ठीक है, अपर लिम्ब एंड थॉरेक्स आप पढ़ना शुरू करो, ठीक है, अपर लिम्ब एंड थॉरेक्स आप पढ़ना शुरू करो एनाटॉमी में, ठीक है। सारे चैनल्स मैंने बता दिया, प्रैक्टिकल्स के लिए बता दिया, थ्योरी के लिए बता दिया, सब बता दिया। तो अपर लिम्स में कौन कौन बोन्स है आप उसका, अ, देख सकते हो वीडियोस, थ्योरी पढ़ सकते हो, ठीक है। जितना आपको समझ में आए आप अपने हिसाब से करो अपर लिम्ब में, फाइन। उसके बाद बायोकेमिस्ट्री में बात करते हैं गाइस, बायोकेमिस्ट्री में आप कहाँ शुरू करोगे, तो बायोकेमिस्ट्री में सबसे बेसिक चीज आप कार्बोहाइड्रेट पढ़ लो, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट पढ़ लो, ठीक है, अभी फिलहाल उतना करो। एंड फिजियोलॉजी में आप सेल फिजियोलॉजी पढ़ लो, हेमोस्टेसिस पढ़ लो, ठीक है, सेल फिजियोलॉजी पढ़ो, हेमोस्टेसिस पढ़ो एंड अनेमिया पढ़ो, ठीक है, अनेमिया, ये सारे चीजें जो है आपको फर्स्ट ईयर में स्टार्टिंग में ही पढ़ाया जाएगा। तो गाइस मैंने आपको ये भी बता दिया कि आप कहाँ से शुरू करोगे। गाइस ये सारे चैनल्स मैंने बता दिया, ये सारे टॉपिक्स बता दिए, ठीक है, एंड बेस्ट बुक्स भी मैंने आपको सजेस्ट कर दिया। So that is all about the video. Video कैसा लगा बताना, इन्फॉर्मेटिव लगा कि नहीं ये भी बताना, कमेंट करके जरूर बताना कि कैसा लगा। So thank you for watching this video, bye bye, take care. पढ़ना एंड पढ़ना स्टार्ट करो, ठीक है। काउंसलिंग में थोड़ा सा लेट होगा but you can use your time. So that's all, bye.